Rajasthan के शेखावाटी क्षेत्र से जुड़े दो दबंग नेताओं की जुबानी जंग चर्चा का विषय बनी हुई। इनमें जुबानी हमले तीखे होने लगे हैं। सरेआम जनसभाओं में एक दूसरे को देख लेने की धमकियां भी दी जा रही है। लोगों और प्रशासन को अंदेशा है कहीं ये जुबानी हमले टकराव में न बदल जाए। ये दोनों नेता हैं उदयपुर वाटी के भाजपा विधायक शुभकरण चौधरी और इसी सीट पर पूर्व में विधायक रहे और मंत्री रहे राजेंद्र सिंह गुढ़ा। हाल ही शुभकरण चौधरी ने एक विवादित बयान देकर माहौल को गर्मा दिया है। चौधरी ने चेतावनी भरे लहजे में गुढ़ा को ललकारते हुए कह दिया था कि वे उनकी जबान काट लेंगे। इस बयान के बाद गुढ़ा भी नहीं रुके। उन्होंने पलटवार करते हुए कह दिया कि वे भी शुभकरण चौधरी से ट्वेंटी ट्वेंटी खेलने को तैयार हैं। कई बार सामाजिक कार्यक्रमों में आमना सामना होता है, वे जहाँ चाहे वहाँ मिल सकते हैं और जो उनके बीच में वहम है वह भी निकल जाएगा। गुढ़ा और चौधरी पर गुढ़ा और चौधरी एक दूसरे पर देख लेने संबंधी आक्रामक बयानों से सियासी क्षेत्रों में चर्चा है और ये अंदाजा अंदेशा भी है कि इन दोनों नेताओं की जुबानी जंग कार्यकर्ताओं तक ना पहुंच जाए और वह ना भिड़ जाए। अगर ऐसा हुआ तो क्षेत्र में तनाव के हालात बन सकते हैं। हालांकि प्रशासन मुस्तैद है और वह समझाइश भी कर रहा है इन दोनों नेताओं के बीच में। और वैसे इन दोनों नेताओं के बीच ये जंग अभी से ही नहीं है, विधानसभा चुनाव से पहले से ही इन दोनों के बीच में इस तरह की बयानबाजी होती रही है। लेकिन चुनाव के बाद में इन पर इनकी एक दूसरे पर व्यक्तिगत आरोप लगाने से इनमें लड़ाई झगड़े और तनाव के हालात हैं। एक दूसरे पर ये अपराधों को बढ़ावा देने के आरोप लगाते रहे हैं। क्षेत्र में हो रही चोरियां, लूटपाट के पीछे दोनों नेता एक दूसरे के समर्थकों पर आरोप बन रहे हैं और कह रहे हैं कि ये इनके कहने पर ही इस तरह की अपराध और डकैतियां हो रही है। हाल ही शुभकरण चौधरी ने Rajasthan विधानसभा में भी उदयपुर क्षेत्र में जो लूटपाट और डकैतियां हो रही है उस मुद्दे को उठाते हुए आरोप लगाया था कि इन सब के पीछे राजन राजेंद्र गुढ़ा व उनके साथी लिप्त हैं और रा, Rajasthan पुलिस भी उनका सहयोग कर रही है। मामले में आरोप साबित होने पर भी दोषियों को पकड़ा नहीं जा रहा, बल्कि मामले को दबाने के लिए फाइलों को सीआईडी सीबी में भेजा जा रहा है। शुभकरण चौधरी गृह मंत्री गुलाब चंद कटारिया से भी सदन में गर्मा गर्म बहस हुई थी। कटारिया ने शुभकरण चौधरी को यहाँ तक कह दिया था कि वे जानते हैं कि आप कितने दूध के धुले हुए हैं। हालांकि चौधरी ने भी इसका कड़ा प्रतिवाद करते हुए कटारिया से उलझ पड़े थे। इसी बयान को लेकर राजेंद्र गुढ़ा भी पूरे क्षेत्र में शुभकरण चौधरी पर हमले बोल रहे हैं। वे कह रहे हैं कि जब उनके ही गृह मंत्री और पार्टी के वरिष्ठ नेता शुभकरण चौधरी को कुछ नहीं समझते और वह शुभकरण भी इस बयान को लेकर उन पर गुढ़ा पर खूब उलझ रहे हैं। वह भी कह रहे हैं कि ये तो अपराधों को बढ़ाने वाला नेता है और इसकी वजह से क्षेत्र में लड़ाई झगड़े और तनाव फैल रहा है।